कि गुर्खाओं की आवाज को बुलंद करने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें और ख़बर को लाइक शेर करें कि हम भूगत रहे हैं इस बात को अपने बेटी है बेलाया है फुसलाया है यह पर यह आत्तम की कम है क्या वह धंगी सामने सामने से धंगी दे रहे हैं छे साल से मैं जहल रही हूं यह कम है हमने सपेश मांगा हूआ है अपने ले सुरक्षा मांगा है तो मुझे उस लड़के को सजा दिलाना है बात समझ रहे हो मुझे वो लड़के को सजा दिलाना मुझे उनके खिलाब मुझे यह चाहिएगी बस और क्या बोलूँ मैं एक तरव देश में लोजिहाद पर बनी फिल्म दखिरल इस्टोरी पर चाचा जोरो पर है वहीं दूसरी और फिल्म के फसाने से दूर इन दिनों देरादून समेत उत्राखंड में लोजिहाद का जहर बड़ी तेज रफतार के साथ फेलता हुआ नजर आ रहा है इसका शिक सानी देरादून से करीन 40 किलोमेटर दोर इस्तिद विकास नगर में एक गोर्खाली परिवार की बेटी के साथ लव जिहाद का गंवीर मामला प्रकाश में आया है आपको बता दे कि पीडित पक्ष की मदद के लिए खबर मिलते ही गोर्खा समुदाई की तरफ से गोर्खा संस्थाओं के लोगों ने आगे आकर नियाय की लड़ाई लड़ने में अपनी पुर्जोर कोशिश की इसके लिए सबी लोग वाकई बधाई के पात्र है वही दूसरी और लव जिहाद के आरोपी परिवार की तरफ से मिल रही धमकी के चलती इस्तानिया बजरंग दल के ल देखते वे आरोपी सहबान के उपर पूक सो एक्ट के अलावा धारा 323, 354, 376, 452, 504 और 506 के तहट आपरादिक मामला धर्ज किया है एफायार में परिवार के तरफ से शिकायत की गई है कि सहबान ने बेला फसला कर उसकी बेटी के साथ दुशकरम किया है जब वह छोटी थी नाबालिक थी लगबक 15 साल की तब से वह उसको परिशान करता था बाद में उसकी अशनील वीडियो बनाकर उसको ब्लेकमेल करते हुए लंबे समय से दुशकरम करता रहा है साथ ही पिडित परिवार ने आरोप लगाते हुए शिकायत दर्ज की है कि आरोपी ने उनके घर पर आकर जान से मारने की धमकी दी मारपीट की और उनको परताडित किया है हाला कि पुलिस ने जो आपरादिक मामले दर्ज किये है उनमें अशनील वीडियो बनाकर ब्लेकमेल करने की आपरादिक धाराय जोडी नहीं है वीर गुर्खा वैप टीवी ने पूरे मुद्दे की जमीनी पड़तान करने के लिए उक्त पीडिता के परीजनों से उनके घर जाकर बात करने का परियास किया अब यह सवान उड़ता है कि आखिरकार पहाड में क्यूं लव जिहाद के मामले बीते कुछ दिनों से बहुत अधिक संख्या में सामने आ रहे हैं हाला कि बहुत बड़ा तबका अब भी लव जिहाद के मुद्दे को लेकर बहस बाजी में उल्चा हुआ है लेकिन इसके उलड़ जमीन में इस तरह की घटना घटित होता हुआ देखकर इस गंबिर मुद्दे को जनता के समक्ष लाने के परियास किये जाने चाहिए यह खबर एक संदेश है उन तमाम माता पिताओं के लिए जिनकी मासुम बच्चिया इशोरा अवस्था जेसी नाजुक दोल से गोजर रही है अकसर इस तरह की खबरों में ओने वाले दुखत अंत की भी अंत हिन संख्या लगातार जारी है लेकिन उम्मेद की जाने चाहिए कि लव जिहाद जिससे परियासों पर पुलिस एवं सरकार सकती से निप्टे आएए देखते हैं वीर गुर्खा वैब टीवी की यह खास खबर नमस्कार आप देख सकते हैं कि मैं उस लव जिहाद की जो शिकार जो बच्ची है उसके घर पे आ चुका हूँ आप ये देख के अंदाजा लगा सकते हैं कि मुश्किल हालात में रहने वाले जो लोग है पहाड के जो लोग है वह ज्यादातर चीनहित करके शिकार के रूप में देखे जा रहे हैं अचानक से जो धर्म के आधार पे जो जनसंक्या का अनुपात अचानक से बदल रहा है उसी सरंखला में लोग जिहाद के मामले अधिकतर देखने को मिल रहे हैं आप देख सकते हैं कि एक मुश्किल हालात में जीवन याफन करने वाला जो परिवार है उस परिवार की एक बेटी जब इस तरह की शिकार होती है तो आप सोचिए आप कलपना नहीं कर सकते कि उस परिवार के मन में किस तरह के हालात किस तरह के दर्द को अपने अंदर समान पढ़ता है और हम कोशिश इस लिए इस ख़बर की कर रहे हैं कि यह एक मुद्धा, पहाड का मुद्धा है हम पहाड से पीयार करने वाले पहाडी लोग हैं और इस पहाड के हर सुख दुख और हर तकलीफ को आपके सम्मुक उठाने के लिए इस तरह की खबर लगातार लेके आते हैं। आपको एक बार फिर दिखाते हैं एक मुश्किल हालात में। जेके स्वाबिमान के साथ रेने वाला विक्ती है। हाला की मुश्किल चिनोती में रहता हो। लेकिन आप देख सकते हैं एक स्वाभिमानी परिवार की छोटी सी बीटिया इस तरह की चीजों का शिकार हुई एक एसा मुद्धा जो हमारे समाज के युवा खास करके जो युवतिया है उनको कहीं नखहीं संदेश देने के लिए उस दिशा में काम करेगा आज देहरादून से करीब 40-45 किलोविटर दूर विकास नगर में एक एसी घटना पेश आई है जिससे हम सभी को चिंता करने का अशक्ता है अब अगर चिंता करेंगे युवा बर्ग की और युवतियों की तो उनके माता पिता का इसमें एहम रोल रहता है एक एसा मामला आया जब एक दूसरे धर्म के युवक ने एक दूसरे धर्म के युवति के साथ लगातार उसको बर्गलाते वे उसको बहला फुसलाने का प्रयास किया एवं शादी लुक्षिब के करने का कार्य करने की कोशिश भी कि पीडिता है उनको डराने धमकाने की भी बात सामने आई और उस परिवार की यदि हम बात करें तो इस मुश्किल हालात में उन्होंने अपने बच्चे का लालन पूशन किया है एक मां होने के नाते पिता होने के नाते उनके लिए ये चीजे बहु मुश्किल है उस पेडिता की मा आज हमारे साथ मुझूद है नमश्कर आपका स्वावत क्या है ये पूरा घटना क्रम और आपको क्या लगता है कि किस तरह की चीजे आपके सामने हुई और आप क्या कहना चाहते है हमारे लोगों से आप जो भी बोलना चाहते है थोड़ी ही चाहते हैं ख़्या में पूरा मामला क्या है इस बारे में थोड़ी जानकरी ते हो ना क्या था लड़्गी कल परशू चली इंधी मेरी अगा करने बाका हमें तो पता भीलता हमारे घर से निगल गी थी काम पे जाएंगे करके अब मैं सो जब डूटी पे चली होगी यह च मेरी लड़की को बस मैंने जाके उनके खिलाब रिपोड कर दिया और और यह जो यह चीजे था कई लोग इसको पूरे मामले को यह भी कह रहे हैं कि लव जिहाद जैसा एक मामला है इस मुद्धे पर आपको क्या कहना है आप मानते हैं कि यह लव जिहाद से जुड़ावा माम कि आपको क्यों लगत रहे हैं ना हम कुछ भूगत रहे हैं सब्स को अब मेरी बेटी है बहलाया है फुसलाया इतने सालों से समझा जाया रही थी माने इसलें अबने मजबूर हो के मैंने आज यह कदम उठाया अपना चौकी में रिपोर्ट करा रहा हैंने उन लोग के कि अपने लड़की समालो तेरी लड़की निये तेरी लड़की यह वो है पदनी क्या अंट संट जो सुना भी नहीं जाता अपने लड़की अप्शब्द भी का उनों हां जी तो एक मा होने के लाते देखिए चुकि आप काफी मुश्कील अवस्ता से निकले हो जब बच्चे अगर हम बात करें लव जिहाद से जूड़के अगर हम बात करें उससे जोड़के तो आपको क्या लगता है कि इस तरह की घटना आ रही है तो और जो इस कारेकरव को देख रहे और बच्चियों को यह उनके माता पीता को किस तरह से सबग लेना चाहिए कुछ भी जो आपको लगी उनके सामने अगर जो आपको देख रहे हैं उनको क्या नसीहत देना चाहेंगे क्योंकि एसे मामले से आप दोचार हो चुके हो और आप पीडित हो अगर यह लव जिहाद का अगर हम मामला मानने तो बहुत गंभीर मामला है और बीते दो दिन में तकरीबन तीन से चार मामले राजदानी देरा दून में आये हैं इस तरह के मैं तो यहीं बोलूँगी जो मैंने किया है वो करें आगे उनके लिए बच्चों के लिए कोई अप्शन उठाए मैं भी तो खड़ी हूं ना देरी हूं पचास सो आदमी को जवाब देरी हूं ल मदत यह यह बजरंग दलवालों का मुझे भरोसा है उन्होंने मदत की आपकी उसके अलावा गोरखाली सबुदाय के लोग भी काफी बड़ी संख्या में दिखें हां जी वो भी आये मेरे लिए अभी आप ही लोग हो हेल्प कर रहे हो आपको क्या लगता है कि इस मुश्कि मेरे अपने नेपाली है जाए कोई और भी हैं काफी लोग है साथ देरे जो हमारे हिंदू सब है तो कहीं न कहीं देखिए एक मुश्किल चिरोती पहाड में अकसर क्योंकि मैं पत्रबारता करता हूं तो मेरा एक दाइत वह यह भी बनता है कि मैं अपने लोगों को ऐसी ची जिहाद से मिलता जूलता मामला है और लोग जिहाद ही आप इसको मानते हैं तो आपको क्या आने वाले भविश्य में किसी तरह से डर है कि सामने वाला पक्स आपको धंकाएगा यह आपको किसी इस तरह की चीजे है आपके पुलीस के जो रिपोर्ट लिखा हैं इस तरह की पुलिस की तरफ से किस तरफ आपको सयोग मिला आप उसे क्या उनकी वह चीजों से संतोश है आपको उन्होंने जिस तरह से चीजे कहीं उन्होंने हां जी कई वी तो है और ज्यादा तर तो मुझे बजरंग दल वालों से है उमीद जी जो मैं बाद बोल रही हूं उन्होंने विश्वास दिलाया काफी करके भी दिखा रखा है कई कई लोग कहते हैं देखिए अभी हाल किला अगर हम बात करें आप उत परिवार है मजबूर परियार है उनकी बच्ची के साथ लव जिहाद जैसा एक गंभीर मामला आता है तो उससे में बजरंग दल आके उनके परिवारों को बचाता है एक पीडित देखिए जिस चीज को भुगत चुके हो आप आपका बजरंग दल को लेकर क्या मानता है और खुद पता ही नहीं होता कि कहां गई लड़की कहां गई क्योंकि मेरे लिए तो भगवान वहीं बनके आया क्योंकि उन्होंने लड़की सही सलामत मुझे घर पोचा दिया तो आप अभी तो मैं उन्हीं के लिए बोलूंगी ना देखिए जमीनी हकीकत अलग है आप मीडिय में देखो तमाम तरह के प्रोपोगेंडा में फसके रहे जाओ कि ये एक तरह से मीडिया में कहीं बार देखा है यह ने तो काफी साथ भी दिया हुआ है मेरा हमझी मीडिया में कई बार देखा है कि विपक्षि दल अकसर कहते हैं कि बजर्ण को आतंगी संगठन्थ से जब से उसको बहला या फुसला जा रहा है परिशान किया जा रहा है तो यह लगालो आप आठ नो साल की थे उस टेम पे उस टेम में कोई उमर ही नहीं थे उसके 15-16 साल की ज्यादा एट नाइन पर पड़ती थी 15-16 साल की उमर तब से वो परिशान करें तो अब चुकि सारी चीज आपने पुलीस में भी रिपोर्ट कर दी है आपको समाज के लोग भी आके मदद कर रहे हैं अब आप आगे चाहती क्या हो पुलीस से क्या चाहते हो प्रशासन से क्या चाहते हो समाज से क्या चाहते हूँ मैं समाज से भी यह चाहती हूँ पुलीस से भी चाहती हूँ कि जो बात मैंने ये 6 साल पहले मुझे रखी ती ये बात नहीं उठी मेरी तो मुझे उस लड़के को सजाद दिलाना है बात समझ रहे हो मुझे वो लड़के को सजाद दिलाना मुझ चलिए एक गंबिर विशे है चुकि हम लंबी बात नहीं करेंगे खुद भावनाओं पे सवार होके एक छोटी सी बेटी को आप बड़ा जब बनाते हो जब तुशोर वस्ता के उपर आती है वो एक मा का दर्ध मा ही समझ पाती है आपने हमसे बात की और लव जिहाद जैसे ग मनी करेंगे खुशी नहीं 14 माहीं 58 जुशी करेंगे 25 छोटी के लिव जब कि 20 व कला मैंसे पाव सिर्याटी है बात सिर्ण 250 मैंने खुश्ट बना पाव yeast है